इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Puranic Desi Khand यानी कि कच्चा गन्ना चीनी, पाउडर खांड यानी कि अपरिष्कृत गन्ना चीनी आठवीं शताब्दी से भारतीय घरों का हिस्सा रहा है। ताजे कटे हुए गन्ने के रस को कई दिनों तक उबाला जाता है, जब तक कि यह गाढ़ी भूरी चाशनी में न बदल जाए। इस तरल को ठंडा होने के लिए छोड़ दिया जाता है, ताकि गहरे भूरे रंग के क्रिस्टल बन जाएं जिन्हें खंड कहा जाता है। चूंकि यह आंशिक रूप से संसाधित होता है, इसलिए खांड में एंटीऑक्सीडेंट, फाइबर, कैल्शियम और मैग्नीशियम का उच्च अनुपात बरकरार रहता है। देसी खांड तैयार करते समय किसी भी रसायन या परिरक्षकों का उपयोग नहीं किया जाता है, जिससे ये परिष्कृत चीनी का एक अच्छा विकल्प बन जाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, देसी खांड पाउडर शरीर में ऊर्जा और इलेक्ट्रोलाइट संतुलन बनाए रखने में मदद कर सकता है। दो, यह मधुमेह वाले व्यक्तियों के लिए उपयुक्त हो सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।